Good morning dear students मैं doctor Khemchand Gurjar associate professor LBS government college Kotputli. इससे पहले वाले व्याख्यान में फाइनेंशियल मैनेजमेंट के रेशियो एनालिसिस में आपको टर्न टर्नओवर रेशियो से संबंधित विभिन्न रेशियो जैसे total assets turnover ratio, fixed assets turnover ratio, working capital turnover ratio, current assets turnover ratio और कैपिटल टर्नओवर रेशियो आदि के बारे में बताया गया था। आज हम इनसे संबंधित एक उदाहरण लेकर के इनको स्पष्ट करते हैं। कैपिटल टर्नओवर रेशियो विनियोजित पूंजी के उपयोग की कुशलता का माप करने के उद्देश्य से इस अनुपात की गणना की जाती है जो विनियोजित पूंजी कैपिटल एम्प्लॉयड तथा परिचालन से आय अथवा परिचालन से आय की लागत के मध्य संबंध प्रकट करता है। इस अनुपात की गणना में विनियोजित पूंजी का निर्धारण कुल संपत्तियों में चालू दायित्वों को घटाकर अथवा अंशधारियों के कोषों जैसे share capital, reserve and surplus में दीर्घकालीन ऋणों को जोड़कर किया जाता है। यदि संपत्तियों में कृत्रिम संपत्तियां एवं गैर व्यापारिक संपत्तियां हों तो उन्हें छोड़ दिया जाता है। कुछ विद्वान इसको औसत विनियोजित पूंजी के रूप में भी लेते हैं, जिसकी गणना वर्ष के प्रारंभ एवं अंत में पूंजी, विनियोजित पूंजी के योग में दो का भाग देकर के औसत विनियोजित पूंजी पूंजी ज्ञात कर ली जाती है। कैपिटल टर्नओवर रेशो का जो सूत्र है रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन या cost of revenue from operation divided by capital employed, ये टाइम्स में रिजल्ट आता है। यह अनुपात विनियोजित पूंजी के प्रयोग में कुशलता का माप है। पूंजी का कुशल प्रयोग व्यवसाय की लाभार्जन क्षमता तथा प्रबंध की कुशलता का द्योतक होता है। अतः यह अनुपात जितना ऊंचा होता है उतना ही अच्छा माना जाता है, क्योंकि ऊंचा अनुपात अधिक लाभ तथा नीचा अनुपात कम लाभ दर्शाता है।
इस अनुपात के लिए कोई आदर्श प्रमाप निर्धारण नहीं किया जा सकता, क्योंकि विभिन्न प्रकार के उद्योगों में पूंजी आवर्त आवर्त अनुपात या दर भिन्न भिन्न होती है। उन उद्योगों में जिनमें स्थायी संपत्तियों में विनियोग अधिक होता है, वहाँ पूंजी आवर्त अनुपात नीचा होता है। इसके विपरीत स्थायी संपत्तियों में विनियोग कम होने पर यह अनुपात ऊंचा होता है। अब हम ये जो विभिन्न रेशोज आपको बताए गए हैं, इनको इस उदाहरण के माध्यम से स्पष्ट करते हैं। संचित कंपनी लिमिटेड का 31 मार्च 2016 का चिट्ठा निम्नलिखित है, जिसमें लायबिलिटी साइड में number one equity and liabilities, share holders funds, share capital अस्सी हज़ार रुपये, जनरल रिजर्व सत्तर हज़ार रुपये, टोटल एक लाख पचास हज़ार रुपये। Non current liabilities, mortgage loan at the rate of ten percent eighty thousand, और करंट लाइबिलिटीज़ ट्रेड पेबल्स जिसमें creditors and bills payables, creditors चालीस हज़ार और बीपी बीस हज़ार, इस प्रकार साठ हज़ार। और ये इस प्रकार से टोटल लाइबिलिटीज़ का साइड, टोटल जो है लाइबिलिटी साइड का योग वो है दो लाख नब्बे हज़ार। अब हम आते हैं असेट साइड में। फिक्स्ड असेट्स जो कि एक लाख साठ हज़ार है। करंट असेट्स जिसमें ट्रेड रिसीवेबल्स, ट्रेड रिसीवेबल्स में डेटर्स है साठ हज़ार, बी आर बिल्स रिसीवेबल्स बीस हज़ार, टोटल अस्सी हज़ार, और कैश एंड कैश इक्विवेलेंट पचास हज़ार। और ये भी असेट साइड का जो टोटल है वो दो लाख नब्बे हज़ार है। अन्य सूचनाएं दी हुई हैं। वर्ष 2015-16 में परिचालन से आय एक लाख साठ हज़ार रुपये थी, जिस पर सकल लाभ दर 25 प्रतिशत है। अब आपको इसमें कहा गया है कि गणना कीजिए capital turnover ratio, fixed assets turnover ratio, working capital turnover ratio, working capital turnover ratio, current assets turnover ratio और टोटल असेट्स टर्नओवर रेशो। तो सबसे पहले हम लेते हैं capital turnover ratio. Capital turnover ratio जिसमें कैपिटल टर्नओवर रेशो बराबर cost of revenue from operations बटे कैपिटल एम्प्लॉयड, और ये टोटल कैपिटल एम्प्लॉयड दो total assets minus current liabilities, इस प्रकार, या फिर यूँ ले सकते हैं हम कि share holders funds, share capital, general reserve और नॉन करेंट लाइबिलिटीज़, जिसमें एक लाख पचास हज़ार प्लस अस्सी हज़ार, दो लाख तीस हज़ार, या फिर यूँ भी लिया जा सकता है कि टोटल असेट्स में से दो लाख नब्बे हज़ार में से साठ हज़ार करंट लाइबिलिटीज़ के घटाने से वही दो लाख तीस हज़ार आता है। इस प्रकार से cost of revenue from operation एक लाख बीस हज़ार है। ये इस प्रकार से है कि परिचालन से आय या नेट सेल्स एक लाख साठ हज़ार है, जिसका पच्चीस प्रतिशत चालीस हज़ार होता है, और रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन या नेट सेल्स माइनस जीपी बराबर cost of revenue from operation. तो कहने का तात्पर्य है कि एक लाख साठ हज़ार माइनस पच्चीस परसेंट ऑफ एक लाख साठ हज़ार, तो एक लाख साठ हज़ार माइनस चालीस हज़ार बराबर एक लाख बीस हज़ार cost of revenue from operation होगा। तो कैपिटल टर्नओवर रेशियो में cost of revenue from operation एक लाख बीस हज़ार बटे कैपिटल एम्प्लॉयड दो लाख तीस हज़ार बराबर zero point five two times result आता है। इसी प्रकार से फिक्स्ड असेट्स टर्नओवर रेशियो बराबर cost of revenue from operation बटे fixed assets. Cost of revenue from operation जैसा कि अभी आपको बताया गया है कि एक लाख बीस हज़ार होगा बटे फिक्स्ड असेट्स एक लाख साठ हज़ार, जो कि असेट साइड में फिक्स्ड असेट्स क्लियर कट एक लाख साठ हज़ार दिया हुआ है, इसलिए एक लाख बीस हज़ार बटे एक लाख साठ हज़ार बराबर zero point seven five time ये फिक्स्ड असेट्स टर्नओवर रेशियो होगा। नेक्स्ट है working capital turnover ratio. Working capital होता है total current assets minus current liabilities. तो यहाँ पर टोटल करेंट असेट्स हैं एक लाख तीस हज़ार और इसमें से करेंट लाइबिलिटीज़ साठ हज़ार घटा दें तो सत्तर हज़ार रुपये नेट वर्किंग कैपिटल रहता है। इस प्रकार से cost of revenue from operation एक लाख बीस हज़ार बटे नेट वर्किंग कैपिटल सत्तर हज़ार बराबर one point seven one time ये working capital turnover ratio result आएगा। Next current assets turnover ratio, cost of revenue from operation वही एक लाख बीस हज़ार बटे करेंट असेट्स जैसा कि दिया हुआ है एक लाख तीस हज़ार, तो ये रिजल्ट होगा zero point nine two times.
And next and last total assets turnover ratio, cost of revenue from operation बटे टोटल असेट्स एक लाख बीस हज़ार बटे दो लाख नब्बे हज़ार जो कि टोटल असेट्स का योग है, बराबर होगा zero point four one times. इस प्रकार से ये विभिन्न टर्नओवर रेशोज इस उदाहरण के माध्यम से स्पष्ट किए गए हैं। अब यहाँ पर cost of revenue from operation, जैसा कि आपको बताया कि रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन या नेट सेल्स एक लाख साठ हज़ार माइनस जीपी जो कि twenty percent twenty five percent of one lakh sixty thousand है, तो एक लाख साठ हज़ार माइनस चालीस हज़ार बराबर एक लाख बीस हज़ार रुपये cost of revenue from operation होगा। आ, आज हम इतना ही लेते हैं। आ, इसके बाद नेक्स्ट वाले व्याख्यान में हम जो अगला रेशो है प्रॉफिटेबिलिटी रेशो, उसके बारे में चर्चा करेंगे। इसी के साथ आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।